है गैस वेल्कम टू अन्नाद ब्लॉग फिराल अभी सुखे के तीन बज रहे हैं और मैं अभी बिरमित्रापुर जा रहा हूं इसका रिजन यह है कि हम लोग के गाहों में तल रात से ही जब चार चार आएंगे सोचे और चार्च लगाई कि 10 मिनिट हुआ कि नहीं करनेटी च पता नहीं लेकिन फिलाल तो उनके घर वाले एरिया पर आ चुके हैं अभी फिलाल तो फॉन को लगा दिये हैं चार्च में चार्च हो जाएगा फिर हम भी घर के लिए निगलेंगे है है फिलाल तो टाइम साढ़े पांच बजे के आस बस नहीं रहा है जब सैकल चला के आ रहे थे उसृइम अभी तक हम लोग का करेंट वगेरा नहीं आय आई है अभी तक तो आज आना चाहिए तो नहाने के लिए जाएंगे बहुं ठंडा लग रहा है लेकिन नहाना तो यह सारा काम कम्लेट करते हैं फिर आके मिलते हैं रेडी हो चुके हैं क्लास के लिए नहाद होके पूरा ठीक लगा लेकिन बहुत ही ज्यादा थंडा है तो फिलाल साड़े साथ बज़े के आसपास हो रहा है टाइम फिलाल तो सारा चीज रेडी हो गया प्रेकफस्ट बगेरा भी कर लिया है और दंडो भी रेडी है अज रेड वला जेकेट पहन के नहीं जा रहे हैं उसका रिजन यह है कि वह जेकेट के अंदर से इतना ज्यादा ठंडी लग रही थी कि क्या बोलें इसी कवज़े से आज यह इतना दूरलब टाइम हम लोग को कभी कभी देखने को मिलता है तो इस तो इस तो इस लग रहा है लेकिन हम लोग को मैं परिसरम वाला जो एरिया है हम लोग को यहीं वालो लगता है और आज बाकी जब्रस्ट्रेंग रहा तो आये हैं इसका रिजण यह है कि अभी फिलार टाइम तो हुआ नहीं है हम लोग आज अब दो आवे हम लोगां प्रेक्टिकल क्लास ऑबर वी इमेश्ट्रीक प्रेक्टिकल में हम लोग बहुँ सारे सॉलिशन वगरा तो बनाएं के अज कि यसी कि लिए सब को सायद अच्छा लगता हो गया चेंज होते हैं इसी कवज़े से जैसे हम लोगी प्रेक्टिकल वगरा तो में चलूगा घर यह मार्केट वगरा करके आएगी उसको मार्केटिंग करते करते थोड़ा लेट हो जाएगा परना साथ महीं आते हैं लेकिन मेरे को बहुत ही ज्यादा भूक लग रहाता है थोड़ा भी खा लिए तो थोड़ा ठीक लग रहा है लंच कंप्लीट कर लिए तो तो अभी पेट जाएंगे एडिटिंग करने मम्मी को तो टाइम लग जाएगा क्योंकि वह लोग नानी के घर भी होते होते आएंगे तो फिलाल ब्लोग को करते ही फिर एंड आई हूप किले भएब है